पहला कारण होगा जब हमें लगता है कि इस इकोनॉमी में ग्रोथ बढ़ने लग गई है या बढ़ने लगने की संभावना है, यानी कि पहला ब्रॉड रीजन है अबाउट द ग्रोथ, यानी कि ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है या ग्रोथ स्टार्ट होने लग सकती है। सिंस ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है या ग्रोथ स्टार्ट हो सकती है, संभावना है, उसके कारण यील्ड नॉर्मली बढ़ने लग जाती है, क्योंकि अजम्पशन कर दी जाती है कि ग्रोथ बढ़ने का मतलब है अब Inflation बढ़ेगी। जीडीपी ग्रोथ बढ़ने का मतलब है Inflation बढ़ेगी, Inflation बढ़ेगी तो इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे और इंटरेस्ट रेट बढ़ने की संभावना से यील्ड बढ़ने लग गया। ब्रॉडली पहला कारण है ग्रोथ। दूसरा ब्रॉड कारण है Inflation, ग्रोथ नहीं, यानी महँगाई बढ़ने लग गई। महँगाई बिना ग्रोथ के कैसे बढ़ेगी? लिक्विडिटी पंप कर करके, और क्या, ये पिछले एक साल से क्या हो रहा है, लिक्विडिटी पंप ही हो रही है और क्या हो रही है। तो लिक्विडिटी पंप करते करते, हाँ इसी उम्मीद में लिक्विडिटी पंप करी जा रही है कि ग्रोथ होएगी। अगर जीडीपी की ग्रोथ Inflation की ग्रोथ से ज्यादा हो जाए कोई टेंशन नहीं है, इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाए जाए, क्योंकि अगर जीडीपी की ग्रोथ और Inflation की ग्रोथ में अगर डिफरेंस उतना है जितना सेंट्रल बैंक का टारगेट है, क्योंकि हर सेंट्रल बैंक अपने देश में रियल जीडीपी ग्रोथ का टारगेट रखती है, अगर उसी टारगेट में है तो सेंट्रल बैंक कहेगी कोई टेंशन नहीं है, इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने की कोई इशू नहीं है, तो यील्ड आराम से कंफर्टेबल रहेगी। मगर अगर महँगाई बढ़ने लग जाए और ग्रोथ की संभावना नहीं है, या तो महँगाई बढ़ने लग जाए या महँगाई बढ़ने की संभावना बढ़ जाए, क्या क्या हो सकता है रीजन? रीजन कई हो सकते हैं, जैसे कि Fiscal Deficit फाइनेंसिंग हो जाए, जिसको हम क्यूई बोलते हैं, क्वांटिटेटिव ईजिंग, यानी कि नए नोट छापे गए, या ऑयल प्राइसेस बढ़ रहे हो। हाँ, एक तो रीजन है ऑयल प्राइसेस इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि ऑयल की डिमांड है, ऑयल की डिमांड यानी ग्रोथ है। मगर ऐसा भी हो सकता है ऑयल को रोका जा रहा हो, जितनी डिमांड है वो कम है, मगर ऑयल की सप्लाई और भी रोक दी जाए तो ऑयल के प्राइसेस बढ़ने लग जाएँगे, तो Inflation एकदम से बढ़ जाएगा। तीसरा रीजन यील्ड बढ़ने का ऐसा भी हो सकता है कि जेन्युइनली Investors बॉन्ड मार्केट से निकल के बाहर निकलना चाहते हैं, इक्विटी के बजाय वो पैसा लगाना चाहते हैं डायरेक्ट डॉलर ट्रेजरी में, यूएस ट्रेजरी में, डॉलर में, यानी कि बॉन्ड मार्केट से निकल के वो डॉलर में पार्क करना चाहते हैं फंड्स, प्योर डॉलर्स में, यानी कि उनको पूरे वर्ल्ड के ऊपर विश्वास ही नहीं रहा, उनको लगता है सब क्रैश हो जाएगा, जो कि लास्ट ईयर देखा हमने कोविड टाइम पे, जो कि हमने 2008 में भी देखा था जब 2008 का क्राइसिस आया। ये कभी-कभी होता है, ये नॉर्मली नहीं होता है, कभी-कभी होता है। तो normally global investors, hedge funds bond market को तोड़ते हैं, बॉन्ड मार्केट से निकालते हैं और डॉलर में जाके पार्क करके बैठ जाते हैं, बस।
यानी कि ये खत्म होने की बात, यानी कि जब बहुत डायर सिचुएशन, जैसे सब प्राइम क्राइसिस, कोविड क्राइसिस, ऐसे जब प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन आती है। ब्रॉडली ये तीन रीजंस होते हैं यील्ड बढ़ने के, बट ऑब्वियसली इसके अंदर कई छुटपुट छुटपुट रीजन भी हो सकते हैं। जब हमें लगता है कि Fiscal Deficit बढ़ रहा है, जब हमें लगता है गवर्नमेंट की बोरोइंग्स बढ़ जाएंगी, जब हमें लगता है इसका Credit Rating खराब हो जाएगा, तो भी यील्ड बढ़ने लग जाती है।